हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि PVC wall panel लगवाने का क्या खर्चा आता है, मेटल का कितना और लेबर का कितना। तो आज हम देखेंगे कि एक पूरे कमरे में अगर PVC panel लगवाया जाए तो इसका क्या खर्चा आएगा। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों की PVC panel को लेकर कुछ कॉमन कंफ्यूजन को दूर करना चाहूंगा। जैसे PVC panel लगाने का क्या खर्चा आएगा, PVC panel की इंडिया में टॉप कंपनीज कौन कौन सी है, इसे हम कहां कहां पर यूज कर सकते हैं और PVC panel लगाने के फायदे क्या है, नुकसान क्या है, ये कितने टाइप्स के होते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि इसे लगाने के फायदे क्या हैं और नुकसान क्या क्या है और इसे हम कहां कहां पर यूज कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि आप PVC panel को कहीं भी यूज कर सकते हो, घर की दीवारों पर, सीलिंग पर, ऑफिस में, हॉस्पिटल में, कॉम्प्लेक्स और रेस्टोरेंट में, किसी भी इंटीरियर के लिए आप PVC panel को यूज कर सकते हैं। PVC panel वाटरप्रूफ और रस्ट प्रूफ होने के कारण मॉइस्चर में खराब नहीं होते और लुक भी अच्छा देते हैं। तो अगर PVC panel के फायदों की बात करें तो PVC panel का सबसे पहला फायदा तो यही है कि ये बजट फ्रेंडली है, इसकी कॉस्टिंग बहुत कम आती है, कम बजट में ये आपके घर को सुंदर बना देता है। दूसरा फायदा कि ये इजी टू इंस्टॉल है, यानी कि इसे लगाना बहुत ही आसान है और आपका रूम एक से दो दिन में ही रेडी हो जाता है। तीसरा, इसमें आपको अपनी पसंद और चॉइस के अनुसार बहुत से कलर्स और वैरायटीज मिल जाती है। चौथा, ये इजी टू क्लीन है, इसे साफ करना बड़ा आसान है, इसे आप सिंपल एक गीले कपड़े से साफ कर सकते हैं। पांचवा सबसे बड़ा फायदा यह है कि सीलन की दीवारों के लिए सबसे बेस्ट रहता है। छठा फायदा कि PVC panel हम प्लास्टर वाली दीवारों पर सीधे इंस्टॉल कर सकते हैं, इसे लगवाने से पहले पेंट पुट्टी करने की भी जरूरत नहीं होती। इसके साथ साथ ये फायर प्रूफ, टर्माइट प्रूफ और वाटर प्रूफ होता है। तो अब अगर इसकी डिसएडवांटेजेस यानी कि नुकसान की बात करें तो पहली बात तो ये आसानी से ब्रेक हो जाते हैं अगर इन पर थोड़ा सा दबाव डाला जाए। सेकंड, आप इसे खुली जगह में किसी शेड के नीचे और हीट वाले एरियाज में नहीं लगा सकते, ये हीट से बेंड होकर मुड़ जाता है। थर्ड, इसे आप एक्सटीरियर में नहीं लगा सकते क्योंकि धूप से ये खराब हो जाता है। तो देखा जाए तो इसके फायदे ज्यादा है और नुकसान कम है, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इसे लगवा सकते हैं। सेकंड, अब बात करते हैं कि इंडिया में PVC panel की टॉप कंपनीज कौन कौन सी हैं, कौन सी कंपनी के PVC panel हमें लगवाने चाहिए। तो फ्रेंड्स, वैसे तो PVC panel आज बहुत सी कंपनीज बना रही हैं, पर मैं आपको मेनली पांच ही कंपनी रिकमेंड करूंगा। नंबर वन है Rayan PVC panel, number two Sunbeam PVC, number three V two industries, number four Goyal PVC और नंबर फाइव एसएससी ग्लोबल। आप इनमें से किसी भी कंपनी के साथ जा सकते हैं और PVC panel परचेज कर सकते हैं। और एक बात कि मैं यहां किसी भी ब्रांड को प्रमोट नहीं कर रहा हूं, मैंने आपको बस five top PVC panel company के बारे में एक आइडिया दिया है, बाकी ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किसके साथ जाना है। थर्ड, अक्सर लोग ये भी सोचते हैं कि क्या PVC panel लगाने से हमारी दीवारों की सीलन खत्म हो जाएगी? तो फ्रेंड्स बिल्कुल, ये बात बिल्कुल सही है, आप PVC panel लगाकर अपनी दीवारों की सीलन से छुटकारा पा सकते हैं। और एक PVC panel की लाइफ भी पेंट से ज्यादा होती है, लगभग पंद्रह साल तक, और आप इसे स्विच भी कर सकते हैं। मतलब ये कि अगर आप एक wall panel से बोर हो जाते हैं तो इसे आप एक कमरे से दूसरे कमरे में शिफ्ट करवा सकते हैं बिना किसी नुकसान के। तो I hope के PVC panel को लेकर अब आपकी सारी कंफ्यूजन क्लियर है। ओके फ्रेंड्स, आइए अब हम बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। तो मान लो ये हमारा एक रूम है 10 फीट बाय 12 फीट का, यानी कि एक दीवार की साइज है 10 फीट बाय 12 फीट। तो हमारा एक दीवार का टोटल एरिया होगा लेंथ इंटू विड्थ दस इंटू बारह is equal to एक सौ बीस स्क्वायर फीट और हमारी टोटल दीवारें हैं चार नंबर, तो टोटल वॉल एरिया हो जाएगा एक सौ बीस इंटू चार is equal to चार सौ अस्सी स्क्वायर फीट। यहां हम इसमें डोर और विंडो का एरिया कंसीडर नहीं करेंगे, ये हम कम करेंगे। तो डोर का साइज है हमारा सात फीट बाय तीन फीट का और विंडो का साइज है चार फीट बाय चार फीट का। तो टोटल डिडक्शन एरिया होगा सात इंटू तीन प्लस चार इंटू चार is equal to इक्कीस प्लस सोलह is equal to सैंतीस स्क्वायर फीट। तो हमारा टोटल नेट वॉल एरिया होगा जिस पर हम PVC panel लगाएंगे, total area minus door window area is equal to चार सौ अस्सी माइनस सैंतीस is equal to चार सौ तिरतालीस स्क्वायर फीट। इस चार सौ तिरतालीस स्क्वायर फीट में हमारे PVC panel लगेंगे। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं मटेरियल क्वांटिटी की कि हमारे चार सौ तिरतालीस स्क्वायर फीट एरिया के लिए कितना पीवीसी मटेरियल लगेगा। तो फ्रेंड्स यहां हम सुपर हैवी PVC panel को कंसीडर करेंगे छह एम एम थिकनेस के साथ। तो एक PVC panel का साइज जनरली दस फीट बाय दस इंच का होता है। तो एक पैनल का टोटल एरिया हो जाएगा दस फीट इंटू दस इंच को फीट में कन्वर्ट कर देंगे, इसे बारह से डिवाइड करके, क्योंकि एक फीट में बारह इंच होते हैं। तो total area of panel is equal to दस feet into zero point eight three three feet is equal to eight point three three square feet. तो हमारे एक पैनल का एरिया होता है आठ पॉइंट तैंतीस स्क्वायर फीट, यानी कि एक पैनल हमारा आठ पॉइंट तैंतीस स्क्वायर फीट एरिया कवर करेगा। तो हमारा टोटल वॉल एरिया है चार सौ तिरतालीस स्क्वायर फीट। तो हमारे टोटल नंबर ऑफ पैनल लगेंगे, total area of wall divide by area of one panel is equal to चार सौ तिरतालीस divide by eight point three three is equal to तिरपन पैनल। और यहां हम एक पैनल एक्स्ट्रा लेकर चलेंगे, कई बार पैनल क्रैक भी हो जाता है फिक्स करते हुए। तो हमारे टोटल नंबर ऑफ पैनल होंगे तिरपन प्लस एक चौवन नंबर। और आज मार्केट में एक सुपर हैवी पैनल का प्राइस चल रहा है तीन सौ अस्सी रुपए पर पीस से चार सौ रुपए पर पीस तक। ये रेट टोटली wall panel की क्वालिटी और टाइप पर डिपेंड करता है, क्योंकि पैनल तो आपको डेढ़ सौ रुपए से लेकर पंद्रह सौ रुपए तक भी मिल जाते हैं। तो PVC panel का हमारा टोटल खर्चा हो जाएगा quantity of material into rate of one panel is equal to चौवन इंटू तीन सौ नब्बे, हम एक एवरेज रेट कंसीडर करके चलेंगे सुपर हैवी पैनल के लिए, is equal to इक्कीस हजार साठ रुपए। इसके अलावा इसमें हमें कुछ एसेसरीज भी रिक्वायर्ड होंगी, जैसे कॉर्नर के लिए लगेंगी हमारी एल पत्ती और बीडिंग के लिए लगेंगी हमारी यू पत्ती। तो बीडिंग पत्ती की हमारी स्टैंडर्ड लेंथ रहती है दस फीट, तो हमें total number of corner beading पट्टी रिक्वायर्ड होगी perimeter of wall divide by standard length of corner beading पट्टी। तो एक दीवार का पैरामीटर है बारह फीट इंटू टू, क्योंकि बारह फीट की दो दीवारें हैं, plus दस feet into two is equal to चौवालीस रनिंग फीट। और हमारी टोटल नंबर ऑफ वॉल है चार, तो चौवालीस इंटू चार is equal to एक सौ छिहत्तर रनिंग फीट। और हमारी कॉर्नर पट्टी की स्टैंडर्ड लेंथ है दस फीट, तो हमें टोटल कॉर्नर पट्टी रिक्वायर्ड होंगी एक सौ छिहत्तर डिवाइड बाय दस is equal to सत्रह पॉइंट छह और अट्ठारह पत्ती। और एक कॉर्नर बीडिंग पत्ती का रेट है एक सौ बीस रुपए पर पीस का, तो हमारी टोटल कॉर्नर पत्ती की cost होगी अट्ठारह इंटू एक सौ बीस is equal to इक्कीस सौ साठ रुपए।
थर्ड, हमें एडेसिव लगेगा PVC panel की ज्वाइंटिंग के लिए, जिसका रेट हमें पड़ता है zero point five rupees पर स्क्वायर फीट तक। तो टोटल एडेसिव की कॉस्ट होगी total area into adhesive rate is equal to total area है हमारा चार सौ तिरतालीस square feet into zero point five is equal to दो सौ पच्चीस रुपए। और इन सभी मेटल की ट्रांसपोर्टेशन का मान लो पांच सौ रुपए, तो हमारा टोटल मेटल का खर्चा हो जाएगा panel cost plus accessories cost plus transportation cost is equal to इक्कीस हजार साठ रुपए प्लस इक्कीस सौ साठ प्लस दो सौ पच्चीस प्लस पांच सौ इज इक्वल टू तेईस हजार नौ सौ पैंतालीस रुपए। अब हम लेबर खर्चे की बात कर लेते हैं कि लेबर की PVC panel लगाने की क्या कॉस्ट आएगी। तो PVC panel लगाने का लेबर लेती है सौ से एक सौ तीस रुपए पर पैनल, या आप कह सकते हैं बारह से पंद्रह रुपए पर स्क्वायर फीट। तो यहां हम मैक्सिमम रेट कंसीडर करके चलेंगे एक सौ तीस रुपए पर पैनल का। तो हमारे total number of PVC panel है चौवन नंबर, तो टोटल लेबर खर्चा होगा चौवन इंटू एक सौ तीस इज इक्वल टू सात हजार बीस रुपए तक। तो एक दस बाय बारह के एक रूम में पूरे कमरे में PVC panel लगाने का खर्चा हो जाएगा मटेरियल प्लस लेबर का इक्कीस हजार साठ प्लस सात हजार बीस इज इक्वल टू अट्ठाईस हजार। तो अगर हम पैनल लगवाने की पर स्क्वायर फीट कॉस्ट देखें तो ये होगी total cost divide by total area is equal to total cost है हमारी अट्ठाईस हजार रुपए डिवाइड बाय टोटल एरिया हमारा चार सौ तिरतालीस square feet is equal to sixty three point three eight और अप्रोक्स पैंसठ रुपए पर स्क्वायर फीट। तो अब इसी रेट के अकॉर्डिंग आप अपने पूरे घर में PVC panel लगाने का खर्चा निकाल सकते हो। बस एक बात का ध्यान रखना फ्रेंड्स कि यहाँ मेटल की कॉस्ट है पचास रुपए पर स्क्वायर फीट और लेबर की कॉस्ट है पंद्रह रुपए पर स्क्वायर फीट। तो आज दीवारों पर सुपर हैवी PVC panel लगाने का खर्चा आता है पैंसठ से सत्तर रुपए पर स्क्वायर फीट तक, और ये रेट आपकी लोकेशन के हिसाब से वेरी कर सकता है। और अगर आप सीलिंग पर PVC panel लगवाते हैं तो उसका खर्चा आता है नब्बे से सौ रुपए पर स्क्वायर फीट तक। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी डिटेल में वीडियो बना चुका हूं, अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने ऊपर आई बटन में दे दिया है, आप देख लेना। ओके फ्रेंड्स, तो आई होप कि दी गई जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी और आपके कुछ ना कुछ काम तो जरूर आएगी। और कुछ बेस्ट PVC panel के लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं, आप चाहे तो वहां से डायरेक्ट परचेज कर सकते हैं। और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, चलिए जल्द मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए एक और बेहतरीन जानकारी के साथ। तब तक के लिए विदा लेना चाहूंगा और वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद guys. Thanks for watching and have a nice day.